गुमला में अपराध्यों का अप्तान डव लगातार जारी है। कभी भी किसी की भी हत्या अब आम बात हो गई। मानो अपराध्यों में पुलस से खौफ मिट गया। जले के घागरा प्रखण मुख्याली स्थित केला बागान की संचालक लोकेश पुत्ता स्वामी सहयोगी एमदेवा वासु की हत्याग ग्यात अपराध्यों ने धारदार हत्यार से गलारीत कर स्वामार की देर रात्री में कर दी। जानकारी के अनुसार करनाटक मैसूर निव सुबह जब आटर ड्राइवर खीरा ले जाने के लिए केला बागान आया तो देखा कि घर के बाहर एमदेवा दासु का शवखून से लत्पत पड़ा था। इसके बाद घागरा थाना प्रभारी को सूचना दी गई जिसके बाद इंस्पेक्टर शामानंद मंडल थानेदा इस संबन में इंस्पेक्टर शामानंद मंडल से पूचने पर उन्होंने कहा शुकमार भगत के केला बागान में करनाटक के मैसोर निवासी लोकेश पुत्ता स्वामी उसके सहयोगी एमदेवा दासु की हत्या अग्यात प्राधियो द्वारा धार धार हत्यार से कर दी गई हर बेलों पर जाच की जा रही है जल्द हत्यारों का पता चल जाएगा सभी सलाकों के पीछे होंगे गुमला से अजीत सोनी की रिपोर्ट यह अभी अनसुनान में है हम लोग सिग्री खुलासा करेंगे घागरा में सुभा सुछना मिली है कि दो लोग जो किरल के थे यहां पर फार्मिंग कर रहे थे पिछले 15 साल से उनके धारदार अत्यार से मिलती हो गई है इस अंदर में वहां पे थाना परवारी अब जाच परतार चल रहा है किस आगे जो भी निकलेगा उसके अनसरा मुख कर रहे थे कामडारा में भी सरीश्टर की ममला हुई है हाथ यह हुई है कामडारा में एक ग्यात लास्ट की ब्रामदगी की सुछना मिली है इसका खाना परवाई मौके पहुचके उसका सिरात कर थेस्ट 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 थेस्टार की सूचके उसका।